बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी family physician doctor Kausar health care channel से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है Corona एंड प्रेगनेंसी। आजकल आपको तो पता है कि Corona पेंडेमिक जो है वो चल रहा है और इस सिलसिले में RCOG यानी Royal College of Obstetrician and Gynaecologist UK and Centre of Disease Control and Prevention United States ने इस सिलसिले में बहुत सारा डेटा कलेक्ट किया, प्रेग्नेंट लेडीज़ के ऊपर जो है वो रिसर्च करी और उसके बाद उन्होंने कुछ गाइडलाइंस जो हैं प्रोवाइड की हैं। आज हम बहुत सी प्रेग्नेंट लेडीज़ के सवालों के जवाब इन गाइडलाइंस की रोशनी में देंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो लोग पहले से कर रहे हैं उनका हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। बढ़ते हैं आज के पहले सवाल की तरफ और देखते हैं कि प्रेग्नेंट लेडीज़ के आज के Corona में क्या सवालात होते हैं। तो सवाल नंबर 1 है कि क्या प्रेग्नेंट लेडीज़ को Corona हो सकता है? तो इसका जवाब है यस, ज़रूर हो सकता है। बल्कि प्रेग्नेंट लेडीज़ में Corona होने के चांसेस नॉन प्रेग्नेंट लेडीज़ से बहुत ज़्यादा होते हैं। वो क्यों कि प्रेगनेंसी एक ऐसी स्टेज है जिसमें आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो पहले से ही कम काम कर रहा होता है, इसलिए किसी भी किस्म का इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। ये मुख्तलिफ स्टडीज़ में देखा गया है कि अगर Corona का इन्फेक्शन होता है तो बहुत सारी ख़वातीन जो हैं वो एसिम्टोमेटिक रहती हैं, यानी उनको कोई अलामात ज़ाहिर नहीं होती, और कुछ ऐसी हैं जिनको माइल्ड सिम्टम्स होती हैं, यानी थोड़ा सा बुखार आ गया या फ्लू लाइक सिम्टम्स होंगी। बहुत कम परसेंटेज ऐसी है जो बहुत ज़्यादा अनवेल होगी, यानी थोड़ी ख़वातीन ऐसी होंगी जिनको कि हॉस्पिटल एडमिशन की ज़रूरत होगी। वो कौन सी हैं कि अगर आपको इन्फेक्शन जो है वो थर्ड ट्राइमेस्टर में होता है, आपकी एज जो है वो 35 से ज़्यादा है, या आपका वज़न बहुत ज़्यादा है, जैसे BMI आपका 25 से ज़्यादा है। इसके अलावा ऐसी ख़वातीन जिनके अंदर प्रेगनेंसी में पहले से कोई कॉम्प्लिकेशंस चल रही हों, यानी उनको डायबिटीज़ हो या उनको जो है पहले से ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो, तो इस तरह की ख़वातीन को Corona की वजह से ज़्यादा डिज़ीज़ होने का ख़तरा होता है। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि अगर Corona हो जाए तो प्रेगनेंसी पे क्या इफ़ेक्ट होते हैं। बहुत सी स्टडीज़ में जो कि UK में और अमेरिका में कंडक्ट की गई हैं, इनमें यह देखा गया है कि जो प्रेगनेंसी में जब Corona होता है तो कॉम्प्लिकेशंस कुछ ज़्यादा होती हैं।
इसमें क्या सर फहरिस्त जो है वो तकरीबन 2 to 3 times आपकी प्री टर्म लेबर के चांसेस ज़्यादा होते हैं, यानी वक्त से पहले जो है वो डिलीवरी हो सकती है। दूसरी जो इम्पॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है वो प्री एक्लेम्पसिया हो सकता है, यानी आपको प्रेगनेंसी में ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो सकता है। तीसरा ये कि स्टिल बर्थ के चांसेस होते हैं और चौथा आपका सिजेरियन रेट जो है वो ज़्यादा हो जाता है। अब अगला सवाल ये आता है कि Corona अगर हो जाए प्रेगनेंसी में तो बेबी के ऊपर इसके क्या इफेक्ट होंगे। तो बहुत सी स्टडीज़ जो कंडक्ट की गई हैं उसमें ये देखा गया है कि बेबी की डेवलपमेंट पे इसका कोई असर नहीं होता, क्योंकि Corona वायरस जो है इसकी वर्टिकल ट्रांसमिशन नहीं होती, यानी ये मदर से बेबी के अंदर नहीं जाता, इसलिए बेबी की डेवलपमेंट पे इसका कोई इफ़ेक्ट नहीं होता। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो बड़ा इम्पोर्टेंट है वो ये आता है कि प्रेगनेंसी में क्या Corona की वैक्सीनेशन लेनी चाहिए? तो इसका जवाब है यस, क्योंकि ये वैक्सीनेशन जो है वो लाइव वैक्सीनेशन नहीं है, यानी लाइव वायरस से ये नहीं बनाई गई, इसलिए ये वैक्सीनेशन प्रेगनेंसी में लेना सेफ़ है। और प्रेगनेंसी की आप किसी भी स्टेज पर ये वैक्सीनेशन ले सकते हैं, जैसे फ्लू की वैक्सीनेशन आप किसी भी स्टेज पर ले सकते हैं, आप ये वैक्सीनेशन की डोजेस भी किसी भी स्टेज पर ले सकते हैं। इसका एक फ़ायदा ये भी होगा कि वैक्सीनेशन से जो आपके अंदर जो एंटीबॉडीज़ बनेंगी वो प्लेसेंटा के थ्रू आपके बेबी तक पहुंचेंगी और आपका बेबी जो है वो भी सेफ रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि क्या ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स जो हैं वो वैक्सीनेशन ले सकती हैं? तो इसका जवाब भी येस में है, बिल्कुल ले सकती हैं, क्योंकि वायरस जो है वो ब्रेस्ट मिल्क में सिक्रीट नहीं होता और ये वैक्सीनेशन ब्रेस्ट फीडिंग में भी सेफ़ है। कुछ ख़वातीन ये क्वेश्चन करती हैं कि डिफरेंट काइंड्स ऑफ वैक्सीनेशन जो हैं वो अवेलेबल हैं, तो हम कौन सी लगवाएं? तो आप कोई भी वैक्सीन जो आपकी कंट्री में अवेलेबल हो वो लगवा सकती हैं। जैसे पाकिस्तान में चाइनीज़ वैक्सीन भी है, मॉडर्ना भी है, फाइज़र भी है, ये सारी वैक्सीनेशन प्रेगनेंसी में सेफ़ हैं, क्योंकि आपको पहले भी मैंने बताया है कि ये लाइव वायरस से नहीं बनी। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है जो कि अक्सर लेडीज़ करती हैं वो ये है कि क्या ऐसी ख़वातीन जो प्रेगनेंसी प्लान कर रही हों वो भी वैक्सीनेशन लें? तो उनके लिए ये अर्ज़ है कि जो भी ख़ातून 18 ईयर्स से ज़्यादा है वो वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं और अपने ज़हन से ये मिथ निकाल दें कि इस वैक्सीनेशन से फर्टिलिटी के ऊपर कोई इफ़ेक्ट होगा। फर्टिलिटी के ऊपर इसका किसी किस्म का कोई इफ़ेक्ट नहीं है, ये मुख्तलिफ स्टडीज़ में देखा गया है। आखिर में कुछ सवालात ये आते हैं कि अगर प्रेगनेंसी में Corona हो जाए तो फिर क्या करना चाहिए।
अगर आपको Corona हो जाता है, आप सबसे पहले अपने डॉक्टर को कांटेक्ट करें, उसका नंबर आप अपने पास रखें, अपने आप को आइसोलेट करें, अपना हाइड्रेशन का ख्याल रखें, यानी आपने फ्लूइड इंटेक ज़्यादा रखना है, आपकी डाइट हेल्दी और बैलेंस्ड होनी चाहिए, कैल्शियम और विटामिन डी के सप्लीमेंट्स वो भी ज़रूर लें, विटामिन सी भी ऐड कर सकती हैं। अगर आपको सिम्टम्स कोई ज़्यादा महसूस होने लगे, आप फ़ौरन अपने डॉक्टर को कांटेक्ट करें और ताकि अगर आपको कोई हॉस्पिटल एडमिशन की ज़रूरत हो तो वो बर वक्त आपको बता सके। आज की वीडियो उम्मीद है आपके लिए बड़ी इन्फॉर्मेटिव होगी, आपको अपने सवालात के जवाब मिले होंगे। वीडियो पसंद आए तो इसको share कीजिए, like कीजिए और चैनल को subscribe करना नहीं भूलना। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।